नमस्कार, Divine Healing चैनल पर आपका स्वागत है और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि अगर आप इस वीडियो तक आए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं और सुन रहे हैं तो ये संदेश आपके लिए हैं तो जलदी से इस वीडियो को शुरू करते हैं आपके सामने एक इमेज होगी, जिसमें दो फोटोज आपको दिखेंगे इन दो फोटोज में से आपको एक फोटो को चूज करना है, सेलेक करना है और अगर आप पहली वाली इमेज को सिलेक करते हैं तो ये संदीश आपके लिए है फिलाल आप अपने जीवन में प्यार की कमी कानुभव कर रहे हैं सचे प्यार की तलाश कर रहे हैं इसलिए इश्वर ने धेर सारा प्यार आप लोगों के लिए पहुँचाया है इस संदेश के माध्यम से इसलिए भगवान आपको बताना चाहते हैं कि बहुत सारा प्यार आपके जीवन में आने वाला है एक एसा इंसान जिसके आप तलाश कर रहे हैं वो आपके जीवन में प्यार को लेकर आने वाला है विश्वास को लेकर आने वाला है जिसा कि आप अपने सपनों में सोचते हैं कि कोई हो जो आपको समझे जो आपको चाहे ऐसा कोई व्यक्ती आपके जीवन में आने वाला है जो अधूरा पन आप फील करते हैं अपने जीवन में उस अधूरे पन को पूरा करने के लिए कोई आपके जीवन में आने वाला है बहुत सारा प्यार लेकर आज तक जो भी आपने अपने सपनों में सोचा कि आपका साथी ऐसा होना चाहिए कोई हो जिसे आप अपनी दिल की बाते कर सके वो आपको समझे, आप उसे समझे सब कुछ जितना भी आपने अपने खयालों में सोचा है दोस्तों वो सब कुछ अप सच होने वाला है यही संदेश आप तक पहुँचाया इश्वर ने और एक बात जो वो कहना चाहते हैं कि आप फिल्कुल सेफ है एंजिल्स आपकी गाजिन एंजिल्स आपके बहुत पास है बहुत क्लोज है अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में जो आपने सोचा है वो आपको मिले तो आपको सरेंडर करना होगा आपको अलाव करना होगा मिरेकल्स को होने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में जादू हो तो आपको उसे अलाव करना होगा तो कहिए खुद से कि मैं तयार हूँ जो प्यार आप मेरे जीवन में भेजने वाले हैं उसे accept करने के लिए उसे सुईकार करने के लिए मैं तयार हूँ तो कहिए अपने दिल को सच्छे प्यार से भरकर अपने दोनों हाथों को फैला कर कि आप सुईकार करने के लिए तयार हैं उस प्यार को जो इश्वर आपकी तरफ भेज रहे हैं या भेजना चाहते हैं आपने जो अपने दिमाग में रुकावटे बना रखी है उसे दूर कीजिए और सुईकार कीजिए सचे दिल से सुईकार कीजिए बहुत सारा प्यार आपका इंतजार कर रहा है दोस्तों बस आपकी एकसेप्टेंस की देर है आप एकसेप्ट नहीं कर रहे हैं बस अपनी चाहत बता रहे हैं आप एकसेप्ट नहीं कर रहे हैं यही संदेश आपको इश्वर ने पहुचाया है कि accept करो, accept करो, बोलो कि आप accept कर रहे हो, आप सुईकार कर रहे हो जो वो प्यार पहुचाना चाहते हैं उसको, तो यही था आप लोगों के लिए संदेश मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आपको अपने सवालों के जवाब मिले होंगे इस प्यारे से मैसेच से, थैंक यू, तो अगर आपने दूसरी इमेज को सलेक किया है, तो यह संदेश आपके लिए है, और यहाँ इश्वर बताना चाहते हैं कि आप धन की कमी को अनुभव कर रहे हैं, फाइनेशली स्ट्रगल अभी फिलाल आपके जीवन में चल रहा है, और इसी के साथ इश्वर आपको बताना चाहते हैं कि आपकी विशिस, जो भी आप चाहते हैं कि वो आपके जीवन में आए, जो भी आपने सोच रखा है, आपकी जो भी ख्वाईश हैं, तो अब आपका इंतजार खत्म होने वाला है, आपकी जो भी planning की है, कहीं घूमने जाना है कुछ shopping करना है, celebration करना है, जो भी experiences लेना चाहते हो आप अनुभव करना चाहते हो, जो भी चीज़ें अपने जीवन में, वो सब कुछ आप अनुभव करने वाले हो बहुत जल्दी ये सारी चीज़ें आपको मिलेगी दोस्तों, और आगे वो बताना चाहते हैं कि ये सारे experience आपके पास आएंगे पर सबसे पहले आपको अपना connection सुधार ना है, पैसो के साथ आज तक आपने हमेशा पैसो की कमी पर ध्यान दिया उसके अभाव पर जो आपके पास नहीं है उन चीजों पर ध्यान दिया पर आज से और अभी से आपको देखना है कि जो भी चीज़ें आपके पास है उनके लिए शुक्र गुजार होना है जो भी चीज़ें आज तक पैसो की वज़े से आपके पास आई है उन चीजों के लिए शुक्र गुजार होना है जो भी चीजें आपके पास है कभी आपने उसका धन्यवाद ही नहीं किया और मांगते गए और मांगते गए बिना धन्यवाद किये जो आप चाहते हैं वो आपको जरूर मिलेगा पर जो है पहले उसको धन्यवाद करना सीखे भले वो एक छोटी से छोटी चीजी क्यों ना हो पैसो से जुडी हो या पैसो से जुडी ना हो उसका धन्यवाद करे उसके होने का धन्यवाद करे आपके जीवन के होने का धन्यवाद करे हम बहुत कुछ सोचते हैं फ्यूचर के बारे में पर आज में हम कभी नहीं जीते जो आज हमारे पास है हमारा जीवन हमारी सांस है इनके बारे में हम कभी नहीं सोचते कि ये भी तो कितनी अनमोल है क्या ये करोडो अर्बो पैसो से कम है क्या हम जीवित है सबसे खास मैसेज आप लोगों के लिए यही है मेरे दोस्तों कि जो है उसे स्विकार करें और धन्यवाद करें सारे रास्ते आपके लिए खोल दिये जाएंगे धन्यवाद कहना सीखें और एक छोटा सा मैसेज हो रहे है आप लोगों के लिए कि अपनी इनर कॉलिंग को सुनना शुरू करें आपकी दिल की आवाज वो आपको क्या कहना चाहती है उसे सुनना शुरू करें तो यही था आप लोगों के लिए मैसेज मैं आशा करती हूँ कि आपके सवालों के जवाब इस संदीश के दौरा आपको मिले होंगे दोस्तों धन्यवाद